Sanjay Dutt Bhoomi से पर्दे पर वापसी कर रहे हैं और फिल्म एक पिता और उसकी बेटी के बीच रिश्ते की कहानी है। aditi rao hydari संजय दत्त की बेटी के किरदार में दिखाई देने वाली है और इस फिल्म को उमंग कुमार ने डायरेक्ट किया है। आपको बता दें कि लगभग दस साल के फिल्मी करियर में अदिति ने तरह तरह के किरदार निभाए हैं। अदिति ने अपना करियर साउथ सिनेमा की फिल्मों से शुरू किया था। हिंदी सिनेमा में वो पहली बार राकेश ओम प्रकाश मेहरा की फिल्म दिल्ली सिक्स में नजर आई। इस फिल्म में अदिति ने रमा बुआ का किरदार निभाया था, जो काफ़ी मशहूर हुआ। दो हज़ार ग्यारह की फिल्म रॉक स्टार में उन्होंने रणबीर कपूर के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर किया। दो हज़ार तेरह की फिल्म मर्डर थ्री में अदिति का ऑन स्क्रीन इमेज मेकओवर किया। इस थ्रिलर फिल्म में अदिति का सेंसुअर अवतार सामने आया। इरोटिक थ्रिलर फ्रेंचाइजी के तीसरे भाग में अदिति ने इमरान हाशमी के साथ स्क्रीन स्पेस शेयर किया। दो हज़ार पंद्रह में अदिति गुड्डू रंगीला में फीमेल लीड रोल में दिखी। इस फिल्म में उन्हें अमित साग के अपोजिट कास्ट किया गया था। दो हज़ार सोलह की फिल्म वंजीर में अदिति ने फरहान अख्तर की पत्नी का किरदार प्ले किया था। संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावती में aditi rao hydari अलाउद्दीन खिलजी की बेगम के किरदार में दिखेंगे। खिलजी का रोल रणवीर सिंह निभा रहे हैं और दिलचस्प बात यह है कि इंटरव्यू में अदिति ने खुलासा किया है कि रणवीर उनके पहले हीरो हैं। संघर्ष के दिनों में दोनों ने एक प्रोजेक्ट में काम किया था, इसीलिए उनके साथ वो काफ़ी कंफर्टेबल हैं। बहुत कम लोगों को ये पता है और ये जानते हैं कि अदिति रॉयल फैमिलीज से ताल्लुकात रखती हैं। वे हैदराबाद रियासत के प्रधानमंत्री रहे अकबर हैदरी की ग्रेट ग्रैंड डॉटर हैं। असम के पूर्व गवर्नर मोहम्मद सालेह अकबर हैदरी की अदिति ग्रैंड नीस हैं। आमिर खान की दूसरी पत्नी किरण राव अदिति की कजिन लगती हैं, यानी आमिर रिश्ते में अदिति के जीजा भी लगते हैं। Next nine life news desk की रिपोर्ट।